Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Bank of India की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में कंपनी की ओर से 2.8 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया और कंपनी की ओर से गाइस 5000 करोड़ का जो है सो कैपिटल रेज करने जा रही है, इसका अप्रूवल हो चुका है। Basel three compliant additional tier one and tier two bonds का मतलब कि इशू करके जो कि 2500 करोड़ ईच होगा, दो तरह की बॉन्ड इशू करेगी। और हम लोग चलते हैं इस कंपनी के रिजल्ट्स पर, पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे जो कि राइट साइड में, और नंबर की बात करें लैक्स में दिए गए हैं। इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो 18,080 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 16,520.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 16,715.9 करोड़ का। Income quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 14,435 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 13,463 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 12,455.6 करोड़ का एक्सपेंस था। Quarter on quarter year on year की एक्सपेंस इंक्रीज, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 3644.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3057 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 4260 करोड़ का एक्सपेंस ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया, बट कंपनी को प्रोविजन इस बार पे करना पड़ा है। अगर हम देखेंगे तो 1847.9 करोड़ का प्रोविजन पे करना पड़ा, जो कि पिछले क्वार्टर में 518 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 2082 करोड़ का प्रोविजन पे करना पड़ा। देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रोविजन बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा है गाइस, 3.5 टाइम से भी ज़्यादा इंक्रीज हुआ है प्रोविजन पे करना पड़ा, इसके कारण प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से गिरावट है। लेकिन ईयर ऑन ईयर की भी प्रोविजन बहुत कम पे करना पड़ा, उतना ज़्यादा कम नहीं हुआ है जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट है गाइस कंपनी का before tax one seventeen hundred ninety seven crore का, पिछले क्वार्टर में 2538.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 2178 करोड़ का, जो कि डाउन है quarter on quarter year on year में। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का अगर हम लोग देखेंगे तो जो प्रॉफिट निकल के आया है गाइस अराउंड 1499 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1895 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1388 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस कंपनी का 3.46 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। Operating margin twenty point one sorry operating margin जो है अगर देखा जाए तो 20.16% का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डाउन है, बट प्रॉफिट मार्जिन 8.7% का quarter on quarter year on year में डाउन देखने को मिला है, वो भी इसलिए क्योंकि प्रोविजन बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम है 67,306.4 करोड़ का, 23 में 55,142.8 करोड़ का। इनकम में तो इंक्रीज किया है लेकिन एक्सपेंसेस 53,062.9 करोड़ का और 23 में 41,814 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है और यहाँ पे प्रोविजन पे करना पड़ा 4,050 करोड़ का, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है one thousand ten thousand one hundred ninety three crore का और 23 में six thousand ninety eight point seven crore का, जो कि इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है sixty three hundred eighty four point five crore का, ट्वेंटी थ्री में thirty eight hundred eighty two crore का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। अगर हम ईपीएस की बात करें गाइस तो कंपनी का जो ईपीएस है इस बार का अगर देखा जाए तो अराउंड गाइस ईपीएस है, सॉरी गाइस यहाँ पे ईपीएस जो निकल के आया है eleven fifteen point four eight rupees का ट्वेंटी थ्री से इंक्रीज किया है, जो कि देख सकते हैं। गाइस यहाँ पे क्वार्टर एंडेड में प्रॉफिट बहुत ज़्यादा डाउन, लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड में प्रॉफिट बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 17,913 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 16,411 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 16,548.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 14,355.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 13,407 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 12,365 करोड़ का प्रॉफिट एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया, लेकिन प्रोविजन 1825 करोड़ का पे करना पड़ा, बहुत ज़्यादा, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 1731 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2502.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 2133 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट है 1438.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1869 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1350 करोड़ का और नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस की बात करें यहाँ पे जो कंसोलिडेटेड का भी प्रॉफिट 1573 करोड़ का, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया। और इंक्रीज करने का रीजन क्या है ईयर ऑन ईयर में गाइस, कंपनी का टैक्स, जो कि बहुत कम टैक्स पे करना पड़ा था कंसोलिडेटेड में, जिसके कारण गाइस कंपनी का ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट में इंक्रीज किया। अगर हम सेगमेंट यहाँ पे ईपीएस की बात करें थ्री पॉइंट वन सिक्स रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन है। ईपीएस की ऑपरेटिंग मार्जिन है गाइस एटीन नाइनटीन पॉइंट एट सिक्स परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन है एट पॉइंट जीरो थ्री परसेंट का, जो कि ऑपरेटिंग मार्जिन तो गाइस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। ग्रॉस एनपीए परसेंटेज है इस बार का, अगर हम एनपीए परसेंटेज देखें तो जीएनपीए है फोर पॉइंट नाइन एट परसेंट का, एनएनपीए मतलब नेट एनपीए है वन पॉइंट टू टू परसेंट का, जो कि quarter on quarter year on year में रिकवर करता हुआ देखने को मिला। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट उतना कोई खास पेश नहीं किया, बहुत ही एवरेज है। और इसके शेयर की बात करें one hundred thirty eight point seven five rupees पे क्लोज किया, जीरो पॉइंट वन एट परसेंट का माइनस का फॉल। और गाइस कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल हो रही है, भले इनकम इंक्रीज है लेकिन प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल हो रही है, क्योंकि प्रोविजन बहुत ही ज़्यादा पे करना पड़ रहा है इसलिए गाइस। और अगर हम इसके शेयर की बात करें वन मंथ में फोर परसेंट का लॉस दे चुका है, वन वीक में सेवन परसेंट का लॉस है। तो गाइस यहाँ पे देखिए कंपनी को शेयर जैसे एक सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रही है, लेकिन जिस तरह रिजल्ट पेश किया गया इस मंडे के दिन भी वापस से फॉल देखने को मिल सकता है। इसलिए अगर आप एंट्री करने का सोच रहे हैं तो वेट कर लीजिए, थोड़ा सा करेक्शन होने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कीजिएगा। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय।